अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।
बड़े जोश में उछलते हुए घूम रहे थे और जब मायावती जी आए, एक झलक पाने के लिए लोगों ने, लोगों ने बेड़ियाँ तोड़ दी। तो ये है मायावती जी का करिश्मा, ये है मायावती जी का काम, ये है मायावती जी के अंदर, उनके अंदर बहुजनों के लिए काम करने का।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SM NEWS और मैं हूं सिद्धार्थ कुमार। हमारे साथ है इग्नू के वरिष्ठ प्रोफेसर और दलित लेखक और चिंतक Professor shatrughna Kumar. कल ही सुप्रीम बसपा सुप्रीमो मायावती जी ने एक दिल्ली में विशाल जनसभा का आयोजन किया। इसके बारे में कुछ चैनलों ने मुद्दे से हटकर ये बताया कि उन्होंने अपने समर्थकों को काफ़ी देर तक इंतज़ार करवाया। इस बारे में आपकी राय हम जानना चाहेंगे।
ये बहुत अच्छा प्रश्न है। दरअसल मायावती जी एक नाम है इस देश में बहुजन क्रांति का। मायावती जी ने uttar pradesh में akhilesh yadav यानी समाजवादी, समाजवादी पार्टी से जो गठबंधन किया, उसके बाद इस देश में एक क्रांति आ गई है, एक भूचाल आ गया है, एक महासुनामी आ गया है। दरअसल मायावती जी ये नाम है एक ज्वाला का, एक क्रांति का, जो बहुजनों के बीच चेतना जगाने का काम कर रही है। और कल दिल्ली में उनकी विशाल सभा में मैं भी उपस्थित था और वहाँ मायावती जी अपने समय से आई और उन्होंने अपने समर्थकों को संबोधित किया। और दरअसल बात यह है कि आज इस ब्राह्मणवादी मीडिया ये नहीं चाहती कि इस देश में बहुजनों का विकास हो, बहुजन प्रगति की ओर जाए, इस देश का विकास हो, इस देश के समाज का विकास हो। इसलिए मायावती जैसे नेता को बदनाम करने की उन्होंने ठान रखी है। और वो लगातार, ये मैं, हम सभी जानते हैं कि जो भी मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, जिस तरह से उल्टी बातें करती हैं, जिससे समाज को बरगलाने का, समाज को दूसरी तरफ ले जाने का कार्य किया जाता है। बहन मायावती जी ने अपना सारा जीवन बहुजनों के लिए समर्पित किया है। जब से उन्होंने राजनीति में कदम रखा, इसी दिल्ली में घर घर तक, रात रात तक उन्होंने कार्य किया, बहुजनों के लिए कार्य किया। अपने परिवार से भी विरोध सहते हुए भी उन्होंने समाज के लिए काम किया और आज वो एक प्रतीक बन गई हैं बहुजन चेतना का, दलित चेतना का, मूल निवासी चेतना का। और इसलिए पूरा भारत, पूरे भारत में जो बहुजन, जो ब्राह्मणवादी ताकतें हैं, उनको परास्त करने की सोच रही हैं और इसलिए सारे षड्यंत्र रचे जा रहे हैं। उनके विरोध में ना सिर्फ षड्यंत्र रचा जा रहा है, बल्कि उनके रोकने के लिए सारे सरकारी ताकतों को लगाया जा रहा है। लेकिन भारत की जनता को, भारत के बहुजनों के अंदर उन्होंने जो ज्योति जगा दी है, उसे हम पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण तक देख सकते हैं और वह हम हरे हर जगह दिखाई दे रहा है, चाहे दक्षिण हो, चाहे उत्तर हो, चाहे पूरब हो, पश्चिम हो। इस देश का बहुजन बहुत तेज़ी से जाग रहा है और बहन मायावती जी ने और उनके साथ मिलकर akhilesh yadav जी ने जो एक इतिहास रच दिया है, जो क्रांति का समय ला दिया है, उसे पूरे देश के बहुजन समझ रहे हैं। और मायावती जी के त्याग बलिदान को देश हमेशा याद करेगा और उन्होंने जो इस देश में क्रांति की है और निश्चित रूप से आज आने वाला समय बहुजनों का होगा और मायावती जी इस देश की प्रधानमंत्री जरूर बनेंगी। उनके किए गए कार्य, जन जन के लिए किए गए कार्य, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय का किया गया कार्य उनका आज सबको दिख रहा है। ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया के द्वारा और जनता देख रही है। जनता कल उस भीड़ में केवल मायावती जी को सुनने के लिए, चाहे तपती गर्मी हो, चाहे प्यास हो, भूख हो, और उनके अंदर के उबाल को, उनके अंदर की, उनके अंदर जो चेतना जगी है और उनके अंदर जो मायावती जी के प्रति प्रेम है, यह दर्शाता है कि यह क्रांति रुकने वाले नहीं है। और मैंने देखा कि वहाँ पर चाहे बच्चे हों, महिलाएं हों, छोटे-छोटे बच्चे बहुजन समाज पार्टी का झंडा, समाजवादी पटा-, पार्टी का झंडा लेकर इधर से उधर बड़े जोश में उछलते हुए घूम रहे थे। और जब मायावती जी आए, एक झलक पाने के लिए लोगों ने, अ, लोगों ने बेड़ियां तोड़ दी। तो ये है मायावती जी का करिश्मा, ये है मायावती जी का काम, ये है मायावती जी के अंदर, उनके अंदर बहुजनों के लिए काम करने का।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।